तो आपको calculate करना है in how many days 7 men plus 5 women plus 4 boys will finish work 5 men आपका कर रहे हैं 20 days में तो 1 men आपका करेगा देखिए 5 men कर रहे हैं आपका work को 20 days में तो मैं सब बोल सकते हैं कि 1 men आपका इस work को करेगा 5 into 20 यानि 100 days में वो करेगा ठीक है ना उसी तरीके से 1 woman आपका जो उस work को complete करेगा 2 into 3 यानि 60 days में और आप बोल सकते हैं कि 1 boy उस work को finish करेगा 20 into 6 यानि 120 days में ठीक है ना अब work यहाँ पर given नहीं है तो work को हम मालीजे इनका LCM ले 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 थे तो 160 और 120 का LCM आपका हो जाएगा ठीक है ना तो इनका calculations को easy करने के लिए हमने इनका LCM ले लिया तो इनका LCM हो जाएगा 600 तो work मालीजे 600 है तो हम main के efficiency calculate करते हैं तो यहाँ पर देखे main के efficiency हो जाएगा 600 divided by 100 days ठीक है ना work divided by time यह 600 unit का work हमें perform करना है और one man उस work को perform कर रहा है 100 days में तो main के efficiency हो जाएगा 600 divided by 100 woman के efficiency हो जाएगा 600 divided by 60 याने 10 और यहाँ पर boy के efficiency हो जाएगा 600 divided by 120 तो यह boy के efficiency हो जाएगा 5 तो man के efficiency होगी 6 woman के होगी 10 और boy के efficiency होगी यहाँ पर 5 तो देखे इस system की efficiency आप calculate करते हैं आपके पास 7 man है तो one man के efficiency है 6 तो 7 man के efficiency हो जाएगा 7 into 6 plus 5 into woman के efficiency है आपका 10 प्लस फोर एंटू बोई की एफिशेंसी है आपके पास फाइव तो यह आपका एफिशेंसी हो गई यह ठीक ना एक यूनिट टाइम में या पर डे आप इतने यूनिट का टास्क यहां पर परफॉर्म करेंगे ठीक ना तो यह आपका जाएगा वन वन टू यहांनि मैं ऐसा यूनिट का तो इहां पर जो आपका टाइम लग जाएगा वो टाइम लग जाएगा तो यह जू सिस्टम है यह आपका स्ट्रीं धर इस kang पयत आस्क को में जबता है एलन एपका आनसर आ जाएगा तो चरहों शीक्त Als